Hello students, कैसे हैं आप मैं आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे और स्वस्थ होंगे, अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होंगे, ठीक है? तो आज हम आपको हिंदी व्यापरण का चप्टर नमबर ठी, शब्द विचार पढ़ाएंगे, ठीक है? तो पढ़ना शुरू करते हैं, देखे, सबसे पहले क्या आएगा? शब्द, शब्द क्या होता है? भाषा में शब्द का सरवादिक महत्वपोर्ण स्थान है, वास्तब में भाषा का आधार शब्द ही है, शब्दों से वाक्य बनते हैं और वाक्यों से भाषा बनती है, लेकिन भाषा बनने से पहले सबसे छोटी काई जो होती है वो होती है शब्द किसी भी शब्द का सही होना ही सही भाषा बनाती है ठीक है शब्द वर्णों से बनते हैं लेकिन वर्णों के प्रतियक समू को शब्द नहीं कह सकते क्यों नहीं कह सकते उनका सार्थक मेल ही उन्हें शब्द बनाता है तो अगर हम पहले थी और हा लिख देंगे तो वह निरर्थक शब्द बन जाएगा उसका कोई भी अर्थ नहीं होगा इसलिए वर्ण का सार्थक में ही शब्द कहलाता है ठीक है बच्चो फिर उसके बाद आता है आपका पद शब्द जब वाक्यम प्रियोग होता है तो उसे पद कहते हैं तब उसके रूप में परिवर्थन हो सकता है देखी कैसे जैसे शब्द है हमारा बालक तो जब हम उसे वाक्यम प्रियोग करेंगे तब बनता है तो उसका रूप बदर जाता है जैसे कि है शब्द तो बालक होता है अगर हम बोलें कि बालकों ने खाना खाया तो देखिए बालक्षब ने परिवर्तन हो गया, यही परिवर्तन कहलाता है, वह, वह को उसने खाना खाया, वह खाना खाता है, उसे भूख लगी है, तो जो भी है यह परिवर्तन करने के बाद पद में प्रियोग होते हैं, वाक्य में प्रियोग होते हैं, ठीक है, काला, काल काले पढ़ पढ़ता पढ़ती पढ़ते पढ़ेगा पढ़ेंगी पढ़ेंगे और पढ़ेंगी तो यह होते हैं पद में जब प्रियोग होते हैं शब्द परिवर्तन हो जाते हैं अब आता है आपका शब्द भंडार किसी भाषा में जितने शब्द प्रियोग किये जाते है उन सब के समू को उस भाषा का शब्द बंडार कहते हैं यानि कि जितने भी हम शब्द प्रयोग करते हैं हिंदी के या इंगलिश के जो ही करते हैं उन सब का समू ही शब्द बंडार कहलाता है हिंदी की गणना संसार की समरद भाषाओं में की जाती है जो दिन परते दिन विकास के नए सुर्पान चूरी यानि की नए उचायां चूरी है इसलिए हिंदी के शब्द बंडार में लगातार व्रद्धी हो रही है इसमें नए ने शब्द रोज जुड़ते जा रहे हैं तो इससे ये इसका विस्तार हो रहा है फिर आता है बच्चो भाषा के वेद हिंदी भाषा के शब्दों का वरगिगर्ण चार आधारों पर किया जाता है तो नमबर एक उत्पत्ती या श्रोत के आधार पर उत्पत्ती या श्रोत के आधार पर शब्दों के पांच वेद के जाते हैं कौन कौन से नमबर एक तत्सम तदभव देशज विदेशी और संकर ठीक है देखे तत्सम शब्द कौन से होते हैं संस्कृत के वे शब्द जो जियों के तियों जैसे वो संस्कृत में होते हैं उन्हें उसी तरह से हिंदी में प्रियोप करते हैं तो वो शब्द होते हैं तत् अब देखिए इन में अंतर देखिया तत्सम जैसे की कार्य इस्तुति नित्य गुण मुख प्रकाश दीपक आकाश जोती कर्म मृत्यू अग्नी यश पुन्य अधिकारादी यह सभी संस्कृत के शब्द हैं जो कि जूंकेतु हिंदी में प्रयोग के जाते हैं ठीक है उसके तदवव देखिए जैसे जीव तो संस्कृत में उसको कहते हैं जीवा लेकिन हम यूज कैसा करते हैं जीव की तरह संस्कृत में कपाट कहते हैं तो हम हिंदी बोलते हैं किवाड दुग्द दूद दधी दही घोटक घोड़ा इनका बदलावा रूप प्रयोग करते हैं यह होते हैं तदवव ठीक है उसके बाद है देशज कुछ शब्द जो देश की छेत्रिय बोलियों से आकर हिंदी में प्रयोग होने लगे हैं अपने देश में ही छेत्रिय बोलियों से हिंदी में प्रयोग होने लगे हैं वो भाशा होती है वो शब्द होते हैं देशज जैसे पगड़ी, थैला, पैसा, डिबिया, चिडिया, जूता, ये सब क्या हैं? देशज शब्द हैं, जो की बोलियों से हिंदी में प्रियोग करे होने लगे हैं, ठीक है? उसके बाद आता है विदेशी शब्द, जो शब्द विदेशी भाषाओं से हिंदी में आकर प्रियोग होने लगे हैं, वे विदेशी शब्द कहलाते हैं, ये ना, दूसरी भाषा से आने के बाद वो हिंदी में प्रियोग होने लगे हैं, जैसे वो होते हैं, देखी कैसे, अ अर्बी भाशा के आजाद, अकवार, इंतजार, इंसाफ, मालिक, कानून, खत, किताब ये सब क्या हैं अर्बी शब्द हैं इन्हें भी हिंदी में प्रियोग करते हैं तो ये विदेशी शब्द हैं फारसी अफसोस, आदमी, आराम, नमक, फौज, जमीन ये सब फारसी की, कुर्ता, कैची, चाकू, तमंचा, तो, काजू, बंदू, बारूद, ये सब तुर्की के शब्द हैं तो ये शब्द जो हैं विदेशी कहलाते हैं जो की हिंदी में हम प्रियोग करते हैं ठीक है विदेशी शब्द को आगत शब्द भी का जाता है आगत मने बहार से देखिए पान हिंदी का है और दान फार्सी का है तो क्या बन गया पान दान दो भाशा हो की शबदों ने मिला कर एक शबद बना दिया पान दान तो ये संकर्शब्द है घरी साज अरबी का है सील अंग्री जी का है बंद फार्सी है तो सील बंद हिंदी का हो गया वर्ष संस्कृत का है और गांठ हिंदी का है तो वर्ष गांठ हो गई ये दो दो भाषाओं से मिलकर बनने वाले शब्द संकर शब्द कहलाते हैं ठीक है बच्चो नेक्स आपका रचना के अधार पर पहले हमने पड़ा उत्पत्ती अश्रोच यानि कि कहां से आये हैं कैसे उत्पन हुए वो शब्द उपर आ गए ठीक है अब रचना के अधार प यानि कि बनावड रशना का अधार मतलब होता है बनावड इसकी आधार पर हिंदी शब्दों के तीन बेद होते हैं ठीक नंबर वन रूड शब्द वे शब्द जो किसी वस्तुवशेस के लिए रूड हो यानि कि निर्धारित हो उनको वही रूप दिया गया हो तो उन्हे कहते हैं रूड शब्द जैसे गारी, सडप, मकान, पेट, बाजार, दुकान, सूरज, चान, तारा, आस्मान, स्कूल, अधी रूड शब्दों के सार्थक खंड नहीं किया सकते हैं जैसे कि यह देखिए यह शब्द है मांग पत्र इसके अगर हम दो टुकडे करें तो एक म भी अर्थ नहीं होगा ठीक है उसके बाद आपका आता है नमगर दो योग रूड शब्द है जो शब्द दो या अधिक शब्दों से मिलके बनते हैं ठीक है जैसे जलज समझने आयोगा दुबारा बताती हूँ जो शब्द दो या अधिक शब्दों के मेल से बनते हैं दो या दो से अधिक मेल से वो और उनका की कोई या कोई विशेश अर्थ में प्रियोग के जाते हैं वो होते हैं योग रूड शब्द जैसे जलज ठीक है जल में जन्म लेने वाला मचली के लिए रूड है जलज है गजानन गज अर्थात हाती जैसे आनन वाला ठीक गजानन गणेश के लिए यह एक रूड शब्द है गजानन बोलते हैं हमने कुछ और भी कहते हैं बहुत से नाम है गणेश जी के लेकिन गजानन भी एक निर्धारित शब्द है नं नंद का लाल नंद अलग है और लाल अलग है तो नंद का लाल यानि के लिए यह रूर शब्द है ठीक है उसके बाद आता है आपका योगिक शब्द अब इसका देखिए जो शब्द दो या अधिक शब्दों के मेल से बनते हैं यह देखिए योगिक कहलते हैं जैसे कि राजमार्ग देश्भक्ती नियाय प्रियाय सेना पत्य यह डो शब्दों से मिलके बन रहे हैं इसलिए योगिक शब्द हो गए वहां अंतर क्या है योगरूर में वे एक निर्धारी शब्द होते हैं और विशेश अर्थ में प्रयोग की जाते हैं वो होते हैं योगरूर इनका अंतर बहुत माइनर सा होता है इसलिए आप थोड़ा ध्यान से इसको पढ़ेंगे अर्थ क्या धार पर हिंदी के हिंदी शब्दों के चारवेद होते हैं नमबर तीन है आपका अर्थ क्या धार पर ठीक है एक अर्थी अनिक अर्थी पर्यायवाची और विलोंग शब्द यह हो गए आपके अर्थ क्या धार पर एक अर्थी मतलब जिन शब्दों का केवल एक ह अर्थ होता है जैसे दर्वाजा कुरसी पलंग इस्तर इसके इकी शब्दавай तो दर्वाजाही हो उसका और अर्वत नहीं होता है खियर अनेक अर्थी के जन शब्दGO के एक अधिक अर्थ और लेकिन के अर्थ बहुत सारे होंगे जैसे अंबर का मतलब आकाश होता है अंबर को वस्तिर भी कहते हैं ठीक है अंक मने संख्या भी ऑए गोध है और नाटक का एक भाग भी है किते हैं नाटक किसी भी नाटक काजे एक अंक आया यानि कि एक फर सब करका मिनिंग होते हैं कल यानि कि चैन मशीन का फायवा दिम इसके भी बहुत सारे हो लेकिन तरहाए आर्ट एकी होता है कि कमल अम्बुज जलच पंकज नीरत रजीव इस अ part बहुत सारे हैं कि इनका मिनिंग ऑक ही है यानि कि कमल यानि की लोटस लोटस के इतने सारे नाम है इस फिर चांद चांद के भी बहुत शारे नाम है यान कि चांद के इतने सारे शब्द हैं जिनका अर्थ सिर्फ चांद होता है चंद्रमा इंदू सोम रजनीश निशाकर रशशी यह सब क्या है चांद है इनका मिनिंग फिर आपका पहार पहार की भी देखो की इतनी सारे शब्द प्रियोग होते हैं लेकिन मतलब क्या एक य है पहार अचल गुरी नक परवत शेल तो मिन और फिर आपका विंद्र ऑफ चिक जो शब्द एक दूसरे का विपरितड देते हैं, यानि कि उल्टा अर्थ देते हैं, वो होते हैं बिलोम स्थी जैसे उन्नति का आवनति, उत्तर का दक्षिन, पवित्र का ऐपवित्र, अच्छा बुरा, यश, अपयश, गुन और अवववन, ठीक है? यानि कि उल्टे अब प्रियोग के अधार पर शब्दों के दोवेद होते हैं, किस तरह से शब्द को प्रियोग करते हैं, उनके होते हैं दोवर्थ, तो देखे विकारी शब्द, वाक्य में प्रियोग होने पर जिन शब्दों के रूप में विकार, यानि कि परिवर्टा ना जाता है, उन्हे विकारी शब्द कहते हैं जैसे बच्चा बच्चे बच्चों बच्ची बच्चियां बच्चियों एक शब्द है बच्चा उसको इतने सारे परिवर्टन करके इतनी जगा पर अलग अलग तारह से यूज के जाता है प्रियोग के जाता है तो यह विकारी शब्द है फिर है मै जैसे कि मैं मैंने मुझे मुझको मुझसे मेरा मेरी मेरे ये भी विकार हो गया यानि कि परिवर्तन हो गया फिर है लिखना लिखता लिखती लिखेगा लिखेगी लिखेंगे लिखेंगे और लिखोगे लिखूंगा तो ये भी आपके क्या हो गए बच्चो परिवर्तन वाल यह सब संग्या हैं तो इनमें परिवर्टन हो गया सर्वनाम संग्या यह हो गए बच्चा बच्चे बच्ची यह सब संग्या हैं यह हो गए सर्वनाम यह हो गए आपके क्रिया विशेशन भी होते हैं जैसे सुंदर तो सुंदरी यह ऐसे बोल देते हैं तो यह शब्द क्या ह विकारी होते हैं इनमें परिवर्तन हो जाता है फिर आपका अविकारी शब्द वाक्य में प्रियोग होने पर जिन शब्दों के रूप में विकार उत्पन नहीं होता यानि कि उनमें कोई भी परिवर्तन नहीं होता उन्हें अविकारी शब्द कहते हैं जैसे यहां वहां इनको प्रियोग करते सेमें, इनमें कोई भी परिवर्टा नहीं होता, इसलिए होते हैं अविकारी शब्द, ठीक है, तो ये कौन-कौन से होते हैं, क्रिया विशेशन, सम्बंद भोधक, समुच्य भोधक और विसमयादी भोधक, ये सब ही अविकारी शब्द होते हैं, ठीक ह अब देखिए बच्चो नीचे है, आओ दोराएं, तो यहाँ एक बॉक्स है, इसमें इस चैप्टर के इंपॉर्टन पॉइंट है, ठीक है, आप इनको अच्छे से पढ़ेंगे, लर्न करेंगे, ठीक है, इसे तरह से आपको अपनी बुक में पढ़ना है, बच्चो देखो आपको बुक पढ़ना बहुत जरूरी है, जब तक आप बुक नीपढ़ेंगे, आप इसकी कोई भी एक्सेसाइस फिल नहीं कर सकते, आपको कुछ भी समझ भी नहीं आएगा, ठीक है, और शब्दों को बोल के जरूर देखा करो, कौन सा शब्द कैसे बुल रहा है, किस तर करेंगे, ठीक है बच्चों, ओके, बाई,